दोस्तों, positive thinking यह किताब महान लेखक napoleonhill के विचारों पर आधारित है, जिसे कंपाइल किया है माइकल रिट ने और हिंदी में प्रकाशित किया है प्रभात प्रकाशन ने। इस किताब में हमेशा positive रहने के लिए, अपार खुशियों के लिए और असीम सफलताओं के लिए 10 गोल्डन नियम बताए हैं। इस किताब में बताया है कि हमेशा positive रहने के लिए आपको आपके अंदर PMA का विकास करना होगा। PMA यानी कि positive mental attitude. अगर आप अपनी सोच में PMA को अपनाते हो तो आपका अपनी भावनाओं पर पूरा नियंत्रण होगा। नकारात्मक भाव को आप अपने अंदर से बाहर निकाल फेंक देंगे। आप अपने अंदर भय पर नियंत्रण प्राप्त कर लेते हैं। आपके मस्तिष्क में सिर्फ अच्छी घटनाओं के ही चित्र उभरेंगे। आप अपने दुखों पर सोचना छोड़ देंगे और उन्हें अपने जीवन में दोबारा होने से भी रोकेंगे। दोस्तों, क्या आपको ये अमेजिंग बेनिफिट चाहिए? तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। जो लोग अपने अंदर PMA को विकसित नहीं करते हैं, यानी कि positive mental attitude को विकसित नहीं करते हैं, वे कभी भी खुश नहीं रहते हैं। कई लोगों को मानसिक बीमारियां हो जाती है और वो शीघ्र ही घबरा जाते हैं। इसके अलावा ऐसे व्यक्ति अपने प्रियजनों और साथियों के लिए भी मुसीबतें खड़ी कर देते हैं। दोस्तों, इस वीडियो में हम अपने अंदर PMA को कैसे विकसित करें, इसके 10 गोल्डन नियम संक्षेप में समझेंगे। हेलो दोस्तों, myself Shriniwas Marathe, motivational speaker, mindship trainer और आपका अपना दोस्त। फिर से एक बार मैं लेकर आया हूँ आपके लिए एक बेहतरीन किताब की बुक समरी। दोस्तों, अगर आपको आपके माइंड को हमेशा स्ट्रांग रखना है तो उससे संबंधित किताबों की समरी मैंने अपने चैनल पर बनाई है। आप मेरे यूट्यूब चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर उन्हें चेक जरूर कीजिएगा। मेरे प्रोग्राम में अक्सर लोग मुझे पूछते हैं कि हम positive रहना चाहते हैं, लेकिन बहुत बार positive रहना बड़ा मुश्किल हो जाता है। निगेटिव विचार पता नहीं कहाँ से पॉपअप हो जाते हैं और हम फिर से निगेटिविटी के खाई में चले जाते हैं। दोस्तों, इस वीडियो में मैं बिल्कुल क्लियर हूँ, आप जिस उद्देश्य से इस वीडियो को देखने के लिए आए हैं वो उद्देश्य आपका सफल हो, इसके लिए मैंने परिपूर्ण मेहनत की है और बहुत गहराई से और संक्षेप में इस किताब की समरी बनाई है। अगर इस किताब में बताए जो 10 गोल्डन नियम है वो अगर आप ध्यान से समझ लेते हैं, सुन लेते हैं, तो आपको positive रहने से कोई नहीं रोक सकता। तो चलिए जानते हैं फटाफट उन नियमों को। सबसे पहला नियम है और वो है पूरे विश्वास के साथ अपने मस्तिष्क पे काबू कीजिएगा। विलियम जेम्स ने एक बार कहा था कि हम अधिकांश समय जो सोचते हैं वही बन जाते हैं। दोस्तों, हमारे मस्तिष्क में 10 अरब कोशिकाएं हैं और ये लगभग हमारी जो दुनिया है उसकी जनसंख्या के डबल है और ये सारी कोशिकाएं आपके लिए बनी है।
इनका जितना ज़्यादा हम इस्तेमाल करते हैं उतनी ज़्यादा हम ज़िंदगी में तरक्की करते हैं, positive रहते हैं। अगर आपको अपनी मस्तिष्क की क्षमताओं का पूरी तरह से इस्तेमाल करना है तो सबसे पहले आपको ये विश्वास होना चाहिए कि आप आपकी भावनाओं को और अपने विचारों को आप सही दिशा दे सकते हैं। ये विश्वास आपके अंदर होना चाहिए। इस विश्वास को जगाने के लिए आपको हर रोज सुबह उठते ही यह दोहराना है, यह वाक्य दोहराना है कि मेरा मस्तिष्क मेरा अपना है और मेरे मस्तिष्क में मेरा पूरी तरह से नियंत्रण है। जितनी ज़्यादा बार ये सेंटेंस, ये पावरफुल सेंटेंस आप दोहराते हो, उतना ज़्यादा आपका आपकी भावनाओं पर नियंत्रण आता है। क्योंकि जो निगेटिव लोग होते हैं ना दोस्तों, उनका अपनी भावनाओं पर बिल्कुल भी नियंत्रण नहीं होता है। दूसरा नियम है दोस्तों, और वो है अपने मस्तिष्क को उन चीज़ों पर केंद्रित करें जो आप चाहते हैं, उन चीज़ों पर केंद्रित नहीं करें जो आप नहीं चाहते हैं। और उसका सबसे आसान तरीका पता है दोस्तों, अपने मन में चित्रों में सोचना। क्योंकि हमारा मस्तिष्क जो है दोस्तों वो चित्रों की भाषा समझता है। एक तस्वीर हजार शब्दों के बराबर होती है। जो आप बनना चाहते हो वो अगर आप चित्रों में सोचना शुरू कर देते हैं ना दोस्तों, तो आपका मस्तिष्क जो है पूरी क्षमताओं के साथ उन्हें ग्रहण कर लेता है, उन विचारों को ग्रहण कर लेता है, और जो इनपुट होता है ना वही आउटपुट होता है। एग्जाम्पल के साथ समझते हैं, आपको एक आत्मविश्वासपूर्ण व्यक्ति बनना है जिंदगी में, तो सिर्फ शब्दों में यह मत सोचे कि मुझे आत्मविश्वासपूर्ण व्यक्ति बनना है। नहीं, आपको ये चित्र देखना है अपने माइंड में कि जब आप पूर्ण प्रबलता से आत्मविश्वासपूर्ण व्यक्ति बन जाओगे तो तब कैसे दिखोगे, आपके चेहरे के हाव भाव क्या रहेंगे, आपकी बॉडी लैंग्वेज क्या रहेगी। ये जब आप पूरी तरह से चित्र देखते हो तो अपने आप आपका माइंड का फोकस जो है निगेटिव से positive पर आ जाता है और नियंत्रण में रहता है। अगर आप ऐसा विजुअलाइज करते हो हर रोज तो कौन आपको positive रहने से रोक सकता है दोस्तों, है ना कमाल की बात। तीसरा नियम है स्वर्णिम नियम का सहारा लीजिए। और स्वर्णिम नियम यह है दोस्तों, दूसरों के साथ वैसा ही व्यवहार कीजिए जैसा आप चाहते हैं कि वो आपके साथ करे। खुद के लिए खुशियां पाने का एकमात्र निश्चित तरीका है दोस्तों, और वो है दूसरों को खुशियां दीजिए अपने विचारों से, अपने कार्यों से और अपनी ऊर्जा से। जब हम दूसरों के बारे में गलत सोचते हैं, उनके अंदर कमियां ढूंढने लगते हैं, तो हम और ज़्यादा निगेटिव से निगेटिव होते जाते हैं। और इसलिए दूसरों के अंदर जितना बेहतर आप देख पाओगे उतना बेहतर देखिएगा। दूसरों को जितना अच्छा आप महसूस कराना चाहते हैं उतना अच्छा महसूस कराइएगा। आप कभी भी निगेटिव नहीं रह सकते, आपका माइंड हमेशा ही positive रहेगा। नेक्स्ट विचार है दोस्तों, आत्मनिरीक्षण करके सभी नकारात्मक विचारों को बाहर निकाल कर फेंक दीजिए। बहुत सारे लोगों को ये तब तक पता ही नहीं चलता है कि वो नकारात्मक ढंग से सोच रहे हैं जब तक वो आत्मनिरीक्षण करने का, अपने विचारों को, अपनी भावनाओं को और अपने कार्यों को जांचने का वो सजग प्रयास नहीं करते हैं। और इसका सबसे बेहतर तरीका है दोस्तों, जब भी आपको अनकंफर्टेबल महसूस हो रहा है तो खुद से सिर्फ एक सवाल पूछिएगा, ये जो विचार मैं कर रहा हूँ, ये जो कार्य मैं कर रहा हूँ या ये जो प्रतिक्रिया मैं दे रहा हूँ, ये positive है या नेगेटिव है। अपने आप तुरंत आपको जवाब मिल जाता है और आप फिर से पॉजिटिविटी की ट्रैक पर आ जाते हैं। पांचवा सूत्र है दोस्तों, खुश रहिए और दूसरों को भी खुश रखिएगा। अगर आपको खुश रहना है तो खुश रहने की एक्टिंग कीजिए, खुशी का प्रदर्शन कीजिए। अगर आप उत्साही रहना चाहते हो तो उत्साही रहने की एक्टिंग कीजिए और थोड़ी देर बाद आपको भी पता नहीं चलेगा कि कब वो खुशियां आपके अंदर छा गई है, कब आपका मन positive हो गया है, कब आप सचमुच अंदर से खुश होने लग गए हैं। जितना ज़्यादा आप खुश रहने की एक्टिंग करते हैं, हाँ यह एक्टिंग जानबूझकर करनी पड़ती है शुरू में, उत्साही रहने की एक्टिंग थोड़ी जानबूझकर कीजिए शुरू में, लेकिन बाद में तुरंत आप उत्साही रहने लग जाते हो, तुरंत आप खुश हो जाते हो, अंदरूनी खुशी आप महसूस करने लगते हो। और जब आप खुश रहते हो तो आप दूसरों को भी खुश रखते हो, क्योंकि खुशी एक संक्रामक होती है ना। नेक्स्ट नियम है दोस्तों, सहनशीलता की आदत डालिए। लोगों के प्रति दोस्तों मन खुला रखिएगा, लोग जैसे हैं वैसे ही उनको स्वीकार कीजिएगा, पसंद करने की कोशिश कीजिएगा। ये अपेक्षा मत रखिएगा कि लोग हमारे जैसे बन जाए। हर बार हर व्यक्ति जैसा हम चाहते हैं वैसे ही बन जाए। जो निगेटिव लोग होते हैं ना दोस्तों, वो हर बार उनकी ये चाहत होती है कि उनकी ये डिमांड होती है कि हर व्यक्ति उनके जैसा ही बन जाए, जैसा वो चाहते हैं। ऐसा तो कभी पॉसिबल नहीं होने वाला है दोस्तों। और जब ऐसा नहीं होता है तो कब हम फिर से निगेटिव बन जाते हैं हमें भी पता नहीं चलता है। नेक्स्ट नियम है दोस्तों, स्वयं को सकारात्मक सलाह दीजिएगा। आपके मस्तिष्क को positive रखने के लिए सूचनाओं के प्रति आपको तीन चरण अपनाने हैं। सबसे पहला चरण, हमेशा सजग रहिए कि आपके इंद्रियों द्वारा, आपके ऊर्जा के द्वारा, आपके कार्यों के द्वारा जो भी संदेश जा रहा है बाह्य जगत में, वो हमेशा positive रहे। दूसरा चरण है, बाह्य जगत से जो भी सूचनाएं आ रही है उनमें से सिर्फ और सिर्फ positive को ही आपको चुनना है और बाकी बातों को आपको इग्नोर कर देना है। और तीसरा चरण है दोस्तों, हर रोज खुद के लिए positive अफर्मेशन का इस्तेमाल करना है। positive बहुत पावरफुल स्वयं सूचनाओं का इस्तेमाल करना है, उन्हें दोहराना है या उन्हें सुनना है। इसके ऊपर मैंने एक बहुत पावरफुल वीडियो बनाया है positive Affirmation के ऊपर। वो सिर्फ हर रोज आप सुनते हो ना, आपको positive रहने से कोई नहीं रोक सकता। नेक्स्ट नियम है दोस्तों, प्रार्थना की शक्ति का इस्तेमाल कीजिएगा।
एपिस्कोपल के पुजारी सैम शूमाकर ने 1950 के दशक में एक योजना शुरू की, जिसे अब पीटर्सबर्ग प्रयोग के नाम से भी जाना जाता है। उन्होंने एक व्यापारी दल को हर रोज प्रार्थना करने के प्रयोग में शामिल होने के लिए कहा और उन लोगों में से अधिकांश लोग ईश्वर की सत्ता को बिल्कुल भी नहीं मानते थे और नहीं प्रार्थना को मानते थे। शूमाकर ने कहा कि आपको सिर्फ 30 दिनों तक मेरे साथ यह प्रयोग करना है, खुले मन से प्रार्थना करनी है और हर रोज़ अपने जीवन की घटनाओं पर ध्यान देना है, आपको ईश्वर का प्रमाण मिल जाएगा। वह प्रार्थना कुछ इस प्रकार से थी, हे ईश्वर, मैं आपको नमन करता हूँ, आप मेरे लिए आज जो भी लाए हैं मैं उसका हिस्सा बनना चाहता हूँ, उसे मैं दिल से स्वीकार करना चाहता हूँ। 30 दिनों तक उन लोगों ने पूरे मन से प्रार्थना की और 30 दिनों के बाद हर व्यक्ति को बहुत ही सकारात्मक अनुभव हुआ और हर एक को ईश्वर का चैतन्यदायी ऊर्जा का एहसास हुआ। आप भी ईश्वर से अगर पूरे दिल से प्रार्थना करते हो, हर रोज़ प्रार्थना करते हो, जो भी सकारात्मक प्रार्थना आपको आती है वो अगर आप हर रोज़ दोहराते हो तो वो ईश्वर का चैतन्यदायी जो अनुभव है वो आपके हर काम में झलकने लगेगा, आपको महसूस होने लगेगा। बस वो प्रार्थना जो है बहुत दिल से होनी चाहिए और ये सकारात्मक रहने का सबसे सबसे बेहतर तरीका है। नेक्स्ट नियम है लक्ष्य निर्धारित कीजिए। लक्ष्य निर्धारित करने का एकमात्र मतलब होता है दोस्तों अपने मन को उन चीज़ों पर लगाना जो आप चाहते हैं। इसलिए अपने लिए एक निश्चित लक्ष्य निर्धारित कीजिए, एक गोल सेट कीजिए, चाहे वो पैसों से रिलेटेड हो सकता है, अपनी सेहत से रिलेटेड हो सकता है, रिलेशनशिप से रिलेटेड हो सकता है, अपने नौकरी करियर में आगे बढ़ने से रिलेटेड हो सकता है। जो भी आपका लक्ष्य है उसे निर्धारित कीजिए, तुरंत उसके ऊपर एक निश्चित योजना बनाइए और शीघ्र ही उसके ऊपर काम करना शुरू कर दीजिए। दैट्स इट, इतना ही आपको करना है। अगर आपको positive रहना है, अगर आपको आपके लक्ष्य की ओर निरंतर आगे बढ़ना है, तो लेखक एक बहुत बढ़िया बात कहते हैं। वो कहते हैं इस किताब में कि आपको एक सेंटेंस याद कर लेना है और वो सेंटेंस है, इसे अभी कीजिए, इसे अभी कीजिए। और लेखक इस किताब में बताते हैं कि इस तीन शब्दों वाले सेंटेंस को आप हर रोज सुबह 50 बार और शाम को 50 बार दोहराइए। मैंने ये प्रयोग को करके देखा है दोस्तों, थोड़ा अटपटा लगेगा, लेकिन जितनी ज्यादा बार हो सके उतनी ज्यादा बार आप बार-बार खुद को याद दिलाइएगा। सिर्फ ये सेंटेंस बोलिएगा, इसे अभी करना है, इसे अभी करना है, इसे अभी करना है, और हर काम आप बहुत ही शीघ्रता से करोगे। आपको आलस महसूस नहीं होगा, निगेटिव विचारों के लिए आपके माइंड में कोई भी जगह नहीं होगी। और लास्ट का नियम है दोस्तों, अध्ययन कीजिए, सोचिए और हर रोज खुद के लिए योजनाएं बनाते रहिए। आपको क्या करना है, हर रोज खुद के लिए 15 मिनट, 20 मिनट, आधा घंटा, जितना समय आपको मिलता है सेल्फ हेल्प किताबों को पढ़िएगा, positive video को देखिएगा। अपने लिए एक नोटबुक बना लीजिए और उस नोटबुक में वो सारे पावरफुल विचारों को लिखिए जो आपको प्रेरित करते हैं, जो आपके लक्ष्य को हासिल करने में आपको मदद करने वाले हैं। मूल्यांकन कीजिए उन विचारों का, योजनाएं लिखते रहिए, अपनी फ्यूचर की योजनाएं लिखते रहिए। आपके योजना के बारे में जो भी पावरफुल सॉल्यूशन आपके माइंड में आता है उसी वक्त उस विचार को उस नोटबुक में लिख लीजिए। मेरी बहुत सारी ऐसी नोटबुक भरी पड़ी है जिनमें जो भी किताबें मैं पढ़ता हूँ, जो भी वीडियोस मैं देखता हूँ, उनकी सारी positive बातें मैं लिख लेता हूँ और ये नोटबुक्स मुझे हमेशा positive रखती है और मेरे लक्ष्य की ओर कंटिन्यूसली आगे बढ़ाने के लिए बहुत ज़बरदस्त हेल्प करती है। और इसलिए ऐसी एक नोटबुक आपके पास ज़रूर होनी चाहिए। दोस्तों, ये positive thinking किताब बहुत ही ज़बरदस्त है, उसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप इस किताब को डिटेल में ज़रूर पढ़ना। मिलते हैं फिर से अगले वीडियो में एक बहुत पावरफुल किताब के साथ। तब तक के लिए thank you, bye bye, take care, शुक्रिया।